तो नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है आज की वीडियो में आपको बताए जाएगा कि एर गन में फिरी टिगर वाली प्रोब्लम कैसे सॉल्व करनी है अभी में सहमी दिक्कत होती है जो ये टिगर होते हैं रिलोड तो हो जाती है गन रेकिन टिगर फ्री बेता है तो टिगर फ्री क्यों चलता है इसके बारे में आज हम बात करेंगे अच्छे से यह रिलोड वाला system है आप देख सकते हो जैसे हम इसे push करेंगे तो यह रिलोड हो जाएगा बेक वाली फॉर्शन यह spring है जो इसे यहाँ पे hold करेगी टिगर को तो simply यह टिगर का फॉर्शन है और टिगर यहां से work करता है तो होता गायज यह है कि यह जो टिगर का फॉर्शन है यह reload हो जाता है लेकिं इसे बापिस देखता है इसलिए गायज यह दिक्गत आती है क्योंकि जो यह है देख सकताँ आप अभी यह जैसे काम कर रहा है वैसे ह यह reload हो जाते हैं लेकिन कुछ भी work नहीं करता है तो trigger चलता है ना कोई बात तो यह दिक्कत यहाँ पर देख सकता है आप welding कर रखिए जो यह low का metal का part है इसमें यहाँ पर बेल्ड कर रखा जो spring के power को hold करता है तो guys यह trigger इसे reload तो कर लेता है लेकिन यह इसे वापिस release नहीं करता है जबकि होता यह है guys जो हमारे है यह reload कर ही नहीं पाता है वेल्ड कराते ही आपके okay हो जाएगे उसके बाद आप gun को use कर सकते हो simply guys यही तरीका है इसके लाव कोई तरीका नहीं है कोई भी air gun हो आपके पास उसमें अगर free trigger की समयश्या हो reload हो रही हो और नहीं हो रही हो यह दिक्कत आप खौल के easily इसे देख सकते हो यह दिक्कत क्यों होती है so guys simply यही दिक्कत होती है चलो इस gun को pay कर देते हैं खौलने का तरीका same ही रहेगा guys आप देख सकते हो simply इसे पे कर दिया और simply हम यह इसका screw वापिस इस पर लगा देंगे so guys आप देख सकते हो यही तरीका है इसका easily आप इसे handle कर सकते हो कोई welding shop पर ले जा कि आप इसे weld करा सकते हो easily weld हो जाएगा so मिलते है next video में